हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हमने बहुत ही टेस्टी dhaba style matar paneer बनाया है। अगर आप मेरे स्टेप्स को फॉलो करोगे तो आप घर पर बहुत ही टेस्टी matar paneer बना सकते हो। तो उसके लिए मैंने कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल गरम करने के लिए रख दिया था। अब इसमें मिलाएँगे दो प्याज, जिसको मैं लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया है। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और हमें प्याज को ज़्यादा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई नहीं करना है, हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इनको फ्राई करना है। ये प्याज हमारी हल्की सी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, अब इसमें मिलाएँगे लहसुन और अदरक का पेस्ट, इसको भी अच्छे से मिला देंगे। और ये मैंने दो बड़े टमाटर लिए थे जिनको मैंने लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया था, तो टमाटरों को भी मिला देंगे। इसमें मिलाएँगे फ्रेंड्स दो कटे हुए हरी मिर्च और एक चम्मच नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिलाएँ। अब फ्रेंड्स, जब तक हमारे टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाते तब तक हम इनको ऐसे ही फ्राई करेंगे। तो ढककर हम इसको दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। दो मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स, अब हम अपनी सब्जियों को चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारे टमाटर थोड़े से हल्के से सॉफ्ट हो चुके हैं। थोड़ी देर तक हम इसको और ऐसे ही पका लेंगे। और ये हमारे टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। तो गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। ये फ्रेंड्स हमारी सब्जियाँ ठंडी हो चुकी हैं, तो अब इसको हम एक ग्राइंडर जार में निकालेंगे और इनका एक पेस्ट बना लेंगे। ये फ्रेंड्स मैंने पेस्ट बना लिया है, तो अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। एक कढ़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच ऑयल। मैं यहाँ पर सरसों का तेल यूज कर रहा हूँ, आप चाहें तो रिफाइंड या घी का भी यूज कर सकते हो या बटर का भी यूज कर सकते हो। ये फ्रेंड्स हमारा ऑयल गर्म हो गया है, तो इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, इससे कलर अच्छा आता है, और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। जो फ्रेंड्स हमने पेस्ट बनाया था उस पेस्ट को भी इसमें मिला देंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। अब फ्रेंड्स में मिलाएँगे हम एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच आमचूर पाउडर, इनको भी अच्छे से मिला देंगे। ये फ्रेंड्स मैंने आधा चम्मच कसूरी मेथी ली है, इसको भी मिला देंगे। और ये मैंने आधा चम्मच कसूरी लाल मिर्च ली है, इसको भी मिला देंगे। इससे फ्रेंड्स हमारी ग्रेवी का टेक्सचर बड़ा ही क्रीमी और बड़ा ही अच्छा आता है। तो फ्रेंड्स अब हम इस ग्रेवी को जब तक हमें इसको पकाना, जब तक ये ऑयल ना छोड़ने लगे, तो इसको फ्रेंड्स हम ढककर ऐसे ही दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। ये ग्रेवी हमारी अभी थोड़ी सी रह गई है पकने में तो इसको थोड़ी देर तक हम इसको और पका लेंगे। तो इसको ढक देंगे हम एक मिनट के लिए। ये देखिए फ्रेंड्स, ग्रेवी ऑयल छोड़ रही है तो हमारी ग्रेवी बनके तैयार है। तो फ्रेंड्स, अब इसमें मिलाएँगे हम 250 ग्राम फ्रोजन मटर। अगर आप फ्रोजन मटर का इस्तेमाल नहीं कर रहे हो, नॉर्मल मटर का इस्तेमाल कर रहे हो तो उसको पहले उबाल लें। मटर को अच्छे से मिलाने के बाद फ्रेंड्स, ये मैंने 300 ग्राम पनीर लिया था, जिसको मैंने मोटे मोटे टुकड़ों में काट लिया है। पनीर को मिला देते हैं और पनीर को अच्छे से ग्रेवी में हम मिक्स कर देते हैं। गैस का फ्लेम फ्रेंड्स हम मीडियम ही रखेंगे। अब मैं फ्रेंड्स इसमें करीबन आधा गिलास पानी का इस्तेमाल कर रहा हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग आप पानी का इस्तेमाल करें। अगर आप चाहते हो कि आपकी सब्ज़ी थोड़ी सी थिक बने तो कम पानी का इस्तेमाल करें। अगर आप चाहते हो कि आपकी सब्ज़ी थोड़ी थिन बने, यानी कि पतली बने, तो आप थोड़ा ज़्यादा पानी का इस्तेमाल कर लें। तो ये आपकी चॉइस है फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसको ढककर हम करीबन दो मिनट के लिए पका लेंगे, जिससे हमारे जो ग्रेवी है वो पनीर मटर में अच्छे से मिल जाए। ये फ्रेंड्स हमारे दो मिनट हो गए हैं और हमारी सब्ज़ी ऑलमोस्ट बन चुकी है। अब फ्रेंड्स मिलाएँगे हम आधा चम्मच गरम मसाला और थोड़े से हरे धनिए और इनको भी अच्छे से मिला देंगे। तो देखा फ्रेंड्स, इसको बनाना कितना आसान है और ये हमारा टेस्टी dhaba style matar paneer बनके तैयार है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। जिस तरह से मैंने आपको समझाया है, आपको उस तरह से इसको बनाना है तो आपका matar paneer बहुत ही टेस्टी बनेगा। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।